हेलो बच्चों, मैं आपको हरिवंश राय बच्चन की लिखी हुई कविता दिन जल्दी जल्दी ढलता है, इस कविता का पंक्तियों का अर्थ मैं आज बताना, बताने वाली हूँ आप लोग को। इससे पहले मैं कुछ उदाहरण देना, देती हूँ कि जिस प्रकार हम कहीं रेस में पार्टिसिपेट करते हैं तो उसका फिनिशिंग पॉइंट आते ही हमारा प्यार क्या होता है, पूरा थकावट भूल कर उस रेस की फिनिशिंग पॉइंट में पहुँचना रहता है और हम उस लक्ष्य को देखते हुए पहुँच जाते हैं। उसी प्रकार कविता पक, अपने पहली पंक्ति में कहते हैं, हो ना जाए पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो है दूर नहीं, सोच यह सोच थक दिन का पथ भी जल्दी जल्दी चलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। इस पहली पंक्ति में कवि कहते हैं कि एक यात्री का उदाहरण देते हुए कह, कवि कहते हैं कि पथ ये एक यात्री रहता है, वह चलते जाता है, वह देखता है कि उसकी मंजिल ज़्यादा दूर नहीं है और यहीं पास में है, लेकिन यह देखता है कि कि सूर्य अस्त होने वाला है, उसको सूर्य अस्त होने से पहले ही अपनी मंजिल में पहुँचना चाहता है। तो वह पूरी अपनी दिन की थकावट पूरा भूल कर वह क्या होता है, अपनी मंजिल को प्राप्त करने के लिए चलते जाता है। वैसे दूसरे उदाहरण में कवि कहते हैं कि बच्चे प्रतीक्षा में होंगे, नीड़ों से झाँक रहे होंगे, पर यह ध्यान पैरों में चिड़िया के भरते कितनी चंचल है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। कवि दूसरा उदाहरण पक्षी का देते हुए कह, कहते हैं कि जब चिड़िया चंचलता से उड़ती है तो वह उड़ती है और दिन दिन सूर्यास्त होते देखती है तो उसका अपने बच्चों का ख्याल आते हैं कि उसके बच्चे भूख के मारे व्याकुल होंगे और भूख के मारे व्याकुल होकर वह अपने घोंसलों से क्या होंगे, बाहर झांकते हुए यह दिमाग में लाते हुए पक्षी अपने सूर्यास्त होने से पहले अपने घोंसलों में चली जाती है। तीसरा पंक्ति में कवि कवि कहते हैं कि मुझसे मिलने कौन विकल, मैं हूँ किससे निहित चंचल, यह प्रश्न शिथिल करता पद को भरता उर विहलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। कवि इसमें कहते हैं कि यात्री को उसकी मंजिल इंतज़ार कर रहे होंगे, चिड़िया को उसके बच्चे इंतज़ार कर रहे होंगे। यह अपने लिए प्रश्न उठाते हैं कि मेरा इंतज़ार करने वाले कोई नहीं है, मैं किसके लिए जल्दी जल्दी जाऊँ। यह सो यह दिमाग में लाते हुए उसके पैर जल्दी जल्दी चलने के बजाय धीरे धीरे चलते हैं। बस इतना ही, इस कविता में बस इतना ही।